असलाम अलेकम व्यूज देख लोग क्या है हुए आज DJI Mini 2 है और एक और ट्वाइ ग्रेट Velocity 2 ड्रोन राइट किसको उन्बॉक्स करें इसको करें इसको करें चलो करना तो दोनों को यह है तो आज ऐसा करते हैं दोनों को उन्बॉक्स कर लेते हैं और एक थोड़ा सा ओवर्व्यू भी ले लेते हैं कि कौन सा क्या है कौन से ग्रूप को ड्रेस किया जाता है यह है चरावयाली DJI Mini 2 मेरा जो फर्स ट्रोन था वो था मैविक प्रो जो ओरिजिनल आया था उसके बाद भी मैंने चेंजिस की हैं खेर एनिवेज सो गब्बे के अंदर यह है फ्लाइमोर पैकेज और देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या आता है अच्छा यह है जनाव यारी बड़ा ही खुबसूरत किसम का बैग और इस बैग के अंदर कि इतने खुलता है जनाव याली तो यह है DJI Mavic Mini Part 2 और सबसे पहले ही चीज नोट किये मैंने यह इसके जो आपके जो लगे हैं आपके प्रोपेलर्स लगे हैं यह प्रोपेलर्स जो हैं यह आपके पेच्चों से लगे हैं यार बहुत ही छोटा साइज में यह चेक करो लिटरली यह साइज के रेफरेंस के साब से देखो यह नोट 10 प्लस अब यार यह देखो भाई देखो यह चेट करो यह अगर 200 फोट पर जाए यह नहीं नजर आएगा यह तो खिलोना है यार 259 ग्रैम्स और क्या केसिंग बनाई है भाई क्या केसिंग बनाई है वेरी नाइस यार यह पता है यह शुरू में भी होनी चाहिए थी यह जो सहाब रहता है और आय थिंख के तो गिनाब आदी यह है वाद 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 यत कर्स टिकर उड़ा ज bastikन कर लगते हैं दर्स टिकर जायकलہ से यह शार राइट तो arms और ये इसकी legs hmm thing of beauty zabardaast hmm very nice 259 grams light ultra नीचे दो sensor लगे हुए हैं और ये light लगी हुए है ये इसके air tin takes हैं जो के इसके circuitry को ठंडा रखते हैं और अच्छा ये battery compartment लग रहा है ओके battery compartment ये battery very nice यार ये तो बड़ी प्यारी चीज में आई है okay USB-C SD card slot ये DJI की टेपिकल लाइट ये इसका gimbal protection कितना बेतरीन कर दिया यार पहले एक टाइम होता था मुसीबत बनी होती थी गिंबल का cover लगाना एक अजाब होता था और ये थ्री एक्सेद है यार साइड पर को साइड पर को अले दादा मदा आगया मदा आगया मदा आगया ये चीज ये चीज मेरे अजीज वाह फूर के फूर के करता है ये 30 fps पे अब मुझे ड्रोन उडाते काफी टाइम हो गया है और जो जो मेरी ये वीडियो देख रहे है और इसे शेयर करेगा ट्रस्ट मी पूरा टुटोरियल दोंगा कि इसको कैसे उडाना है और इसको भी कैसे उडाना है उर्दू में टुटोरियल दोंगा सारा सीख जाओगे इतनी कोई rocket science नहीं है एनिवेस ड्रोन को रखते हैं हम site पे ये अब देखते हैं भई इस डबा शरीफ में हौर क्या क्या है तो जनाब एली ओओओओओओओओओओओओओओओओओओद। होम बटन नॉर्मल सिने अच्छा स्पोर्ट ओखो सिने में होता है कि हर्ट किसम की जो मुवमेंट होती वो स्लोडाउन हो जाती है नॉर्मल ओके जनरल जो इसकी एक फ्लाइंग स्पीड होती है उस पर उड़ता है स्पोर्ट पे अब्यस्ली खडपैंची मोड फंक्शन गिंबल कंट्रोल रिकॉर्डिंग और यह क्या प्ला है वह हो हो एंटिनास एंड मुबाइल फोन होल्डर साथ ही दिया हुआ है और यह मुबाइल फोन के लिए यह पेसी करें तो इतना बड़ा हतौरे जितना फोन में फिट आएगा कि नहीं आएगा साथ सो यह कि मैं यह राइट सो यह ऐसे फिट हो गया और क्या क्या भाई एक्सेसरीज और एक्सेसरीज में इसके अंदर तो इंस्ट्रक्शन होंगी हम पाकिस्तानी है हम टक्रे मार के सीखते हैं खैर रोजगार कारा यार क्या बोलना यह एक बीनी दो भीनी तीन बैटरी और यह पता कौन से चार्जर है मज़ीगी बात बता हूं यह चार्जर बैटरी बैंक बन जाता है अब एक तुम उड़ा रहे हो ठीक है दो तुम्हारे पास इसमें है और तुम्हें लगा कि तुम्हारे फोन की बैटरी वीक हो गई है इसके साथ यूस्बी सी लगी है ठीक है यह देखो इन आउट इस आउट के साथ अपने फोन की तार लगो और पावर का बटन दबाग के रखो फोन चार्ज करेगा तो डीजे ने एक आपको एक तरीका का बैटरी बैंक की दे दिया वेरी नाइस वेरी नाइस और क्या भई और है इसके अंदर एक अदद चार्जर शरीफ और क्या बात है क्या बात है यूएस्पी सी माइक्रो यूएस्बी और यूएस्पी सी तु स्टेंडर्ड वेरी नाइस को टॉफी शाफी ने दाली भी बीच में राइट खैर एक यार इसकी डूंड़निया किदर गई है डूंड़निया क्यों नहीं मिल रही भई क्या अब मेरे जैसे जाहिल को समझ नहीं आ रही ओप क्या बात है यार क्या बात है यह देखो भई डबे में ढून रहे हैं और यह इदर हैं डीजे आए ने तो इस दफा यार शजादों वाला काम कर दिया है यह चेक करो चेक करो गेम चेक करो डीजे की वाँ अर वेरी इंपरेस्ट वेरी वेरी इंपरेस्ट मैंनें डीजाए के तकरीबरान ऑलमूसं चोटे वाले जितने वी ड्रॉनजयाई फ़ार्क को गया और एर को छोड़ के तकरीबन सारह ही इस्तमाल की है और एर मैंने ये जो मिनी वन था वो नहीं इस्तमाल किया था क्योंकि वो वाइफाई था जादा और वाइफाई में मैं इंट्रस्टेड नहीं मुझे ऑक्यू सिंक टू जो वज़ा है ना उसकी वज़े से लिए है तैने टी पी पे आपकी और मजाग के लावा इसकी बिल्ड कॉलिटी बहुत बेदरी नहीं है यार मैविक प्रो से किसी लिहास से कम नहीं है ये वाकी ही उसी कॉलिटी के अंदर एक डाउन स्केल्ड मॉडल लगता है वाकी ही लगता है ये उसका छोटा बच्चा है मिनी टू फॉर रीजन एनिवे तो इसको तो हम करकते हैं अब साइट पर